नमस्कार, आज इस टॉपिक में मैं चर्चा करने वाला हूँ गोरापन के लिए। देखिए, अगर मेरे पास जितनी भी महिलाएँ, लेडीज़, जो लोग भी आती हैं, उनका एक कंसर्न ज़रूर रहता है कि सर हमारे चेहरे पे डार्क स्पॉट हो गए हैं पहला, या तो उनके अनइवन स्किन टोन हो गई है। कोई ना कोई ऐसी महिलाएँ होती ही नहीं हैं जो जिनको गोरापन का शौक़ ऐसा ना हो। तो मैं आज इस टॉपिक में चर्चा करने वाला हूँ। अगर आपका भी शौक़ है कि आप पहले से फेयर होना चाहते हैं या आपकी स्किन टोन पहले अच्छी थी लेकिन अब ख़राब हो गई है, तो आपको गोरा कैसे हो सकते हैं, इसके बारे में बहुत लोगों को मिथ है कि कुछ भी मेडिकल स्टोर से लिया हुआ हल्दी बेसन लगाना या नुस्खे करना, ये बहुत सारी थेरेपीज़ करते रहते हैं। इन सब चीज़ों को आप हटाइए, आपको मैं बेस्ट से बेस्ट चीज़ें बता रहा हूँ, इन चीज़ों को फॉलो करिए तो आपको इम्प्रूवमेंट काफ़ी अच्छा मिलेगा। देखिए क्या होता है कि स्किन टोन को अच्छा करना, पहले आप लॉजिक को समझिए आपकी स्किन डार्क डल क्यों होती है, उन लॉजिक को समझिए और लॉजिक को समझने के बाद में अगर आप उसको ट्रीट करेंगे तो आपको अच्छा फ़ायदा होगा। लेकिन इस चीज़ों में एक आपके मुद्दे की जो मेन बात आती है वो है कि आपको एक न एक बार स्किन एक्सपर्ट से कंसल्ट करना पड़ेगा। उसका रीज़न है, देखिए क्या होता है, मैं जो टॉपिक जो बता रहा हूँ इनको समझ करके भी आप अपनी चीज़ों कंडीशन को डायग्नोस और जज कर सकते हैं। मे भी हो सकता है डायग्नोसिस करने में आपको खुद डिफ़िकल्टीज आए। वन टाइम आप अपने स्किन एक्सपर्ट से जाके मिलें और उनका अपनी कंडीशन को बताएं। नॉर्मल जिनका नेचुरल कलर भी रहता है, ब्लैक जैसा भी है, वो भी फेयर कंडीशन थोड़ा बहुत तो हो ही सकते हैं। कंडीशन टोन अच्छी हो सकती है, इवन टोन हो सकता है, कलर अच्छा हो सकता है आपका, क्योंकि मेलेनिन को हम बॉडी से कम कर सकते हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब देखिए आप एक लॉजिक ये समझिए कि आपकी स्किन डल, टेन या ख़राब किन किन कारणों से होती है, उन कारणों को आप समझते जाएं। देखिए जो आप बाथिंग के लिए, मैं नहाने के लिए पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो साबुन का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे जो भी आप साबुन लगाते हैं वो हार्ड होते हैं, केमिकल्स होते हैं, ज़्यादा ऐसे होते हैं, उन चीज़ों का इस्तेमाल आप लंबे समय तक करते रहेंगे वो आपको नुकसान कर रहे हैं। पानी का इस्तेमाल सॉफ्ट वाटर का करेंगे तो आपकी स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा होगा, हार्ड वाटर ऑब्वियसली आपकी स्किन को डैमेज करेगा। नहाने समय में एक हैबिट टेंडेंसी रहती है कि हम या आप महिलाएं लेडीज़ रगड़ करके स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन कर करके साफ़ कर करके नहा रहे हैं, लेकिन जिनको भी डार्कनेस की प्रॉब्लम है, स्किन टोन ख़राब हो रहा है, वो ये आदत तो बदल दें। इनके अलावा और बात क्या जाती है, आपके शरीर में जो मेलेनिन है वो चोट लगने से ही डार्क होनी शुरू हो जाती है। चोट कौन सी चोट हो सकती है? धूप ज़्यादा लगने से। आजकल फैशन आ गया है कि हम कपड़े शॉर्ट, थोड़ा सा ब्लाउज़ भी रहेंगे वो छोटे पहनते हैं। पहनना अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, इसका मैं विरोध भी नहीं करता हूँ। मेरा उद्देश्य ये है कि अगर आपको टेनिंग से रिलेटेड या धूप के सेंसिटिविटी से प्रॉब्लम है तो कोशिश करें आप धूप वाला जब वर्क करते हैं, जाते हैं डे टाइम में स्पेशली, तो फुल कवर्ड थोड़ा सा करें। जैसे जिनको स्किन सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम होती है, नेक को कवर करें, अच्छे से सनस्क्रीन लगाएं। अब देखिए सनस्क्रीन की बात आती है, बहुत लोगों को अच्छी क्वालिटी का सनस्क्रीन से क्वालिटी कॉस्ट देखते हैं। कॉस्ट आप मत देखें, आप अपनी स्किन को जो सूटेबल सनस्क्रीन होता है वो लगाएं। ज़रूरी नहीं है जो टीवी में एड में जो दे रहा है वो सनस्क्रीन आपको सूटेबल हो। ये कतई ऐसा नहीं है कि टीवी एड में देने वाला सनस्क्रीन आपकी स्किन को बेस्ट सूट करेगा। आपकी स्किन को सूट करने वाले सनस्क्रीन अगर आपको खुद आइडिया लगाना है तो आप एक सनस्क्रीन लगाएं, अगली बार दूसरा सनस्क्रीन लगाएं, अगली बार तीसरा लगाएं, अगली बार चौथा लगाएं। अगर आप ऐसे ट्रायल्स करके भी देख सकते हैं। अलग अलग सनस्क्रीन बदलने में आपको नुकसान नहीं है, लेकिन आपके लिए बेस्ट सनस्क्रीन मिल सकता है। इसके अलावा कारण क्या होता है कि लोग अधिक से अधिक ज़्यादा फेशियल, मसाज, स्क्रबिंग, क्लीनअप या थेरेपीज़ कराते हैं, जिससे उल्टा मेलेनिन और ज़्यादा एक्टिवेट हो जाते हैं और आपकी स्किन डल होनी और ख़राब होनी शुरू हो जाती है। फेस वॉश करने के तरीके गलत यूज़ करते हैं, रगड़ रगड़ के चेहरा धोते हैं। तो कोई भी थेरेपीज़ हो, आप अपनी स्किन को नुकसान पहुंचाएंगे तो आपकी स्किन नुकसान होगी और मेलेनिन और ज़्यादा एक्टिवेट हो जाएगा और मेलेनिन आपकी इस स्किन की सतह में ज़्यादा आ जाएगा। मेलेनिन आपकी स्किन को सुरक्षा देने की कोशिश करते हैं, अल्ट्रावायलेट रेज से बचाता है, लेट नाइट आप जग रहे हैं तो उससे बचाएगा, सनलाइट से बचाएगा, हीट इतना ज़्यादा हो गया है, पॉल्यूशन ज़्यादा हो गया है, टीवी, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, मोबाइल्स हम देख रहे हैं, तो इससे आपकी स्किन तो डल होगी, उसे ये बचाएगा। उसके साथ ही साथ में क्या है, लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है, लेट नाइट सोना है, मॉर्निंग में लेट उठना है, डाइट में आपकी सीजनल फ्रूट्स, वेजिटेबल, जो एंटीऑक्सीडेंट रिच जो फ्रूट्स और सैलेड, ये सब चीज़ें ही आपके डाइट में बहुत सारे कम हैं। तो ये इतनी सारी रीज़न है और आप अपनी स्किन को चाहते हैं कि बेस्ट से बेस्ट करना और अच्छा बनाना, क्योंकि हर किसी को चाहिए। देखिए, ये ऐसा लगता है कि नेचुरल टोन अच्छा है, लेकिन उसके बाद भी कोई भी नेचुरल स्किन का या नेचुरल टोन से कोई खुश तो है ही नहीं। बार बार अब मिरर में अपना चेहरा आप भी देखते होंगे, अगर आपको लगता है कि किसी प्रकार के आपकी स्किन टोन को अच्छा करना है, लाइटनिंग कराना है, गड्ढे ना हो, बेदाग त्वचा हो और बहुत अच्छा हो, तो इसके लिए आप मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। मैं आपके लिए एक बेस्ट स्ट्रेटजीज बना के दूंगा। डाइट रहेगा, फेस वॉश रहेगा, क्रीम, नाइट क्रीम, हर प्रकार की थेरेपीज़ रहेगी, क्या डाइट आपके लिए अच्छा है क्या नहीं है, इन तरीके से आपकी चीज़ें अच्छी काफ़ी हो सकती हैं। और मैं आशा करता हूं कि इसी प्रकार से आपको नई जानकारियां, चाहे आपको आपका जो लिप काला हो गया है उसको आपको अच्छा करना है, बाल पक रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, किसी भी प्रकार की समस्या, अनवांटेड हेयर हैं, झाई ज़्यादा हो गई हैं, डार्क स्पॉट हो गए हैं, तो उनके ट्रीटमेंट के लिए भी आप पर्सनली मुझसे मिल सकते हैं, यूट्यूब में कमेंट कर सकते हैं, पर्सनली व्हाट्सअप कर सकते हैं। सभी चीज़ों के ऊपर मैं आपको ट्रीटमेंट, कंसल्टेशन या किसी भी प्रकार की जितनी आपको मदद हो मैं देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। अगर इसी प्रकार के वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो कमेंट करके ही बताएं, मैं उन पर भी कुछ ना कुछ वीडियोस बनाने की कोशिश ज़रूर करूंगा। धन्यवाद।